परवल की सब्ज़ी तो आपने बहुत खाई होगी, क्या कभी आपने इस तरह परवल की सब्ज़ी बनाकर खाई है? तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर लेना है परवल और उसे धो लेना है अच्छी तरह। उसके बाद क्या करना है कि इसका ऊपर का छिलका जो होता है ना पतला वाला, उसे छील लेना है चाकू की सहायता से। फिर आपको परवल का दोनों साइड का ये जो होता है ना भाग, थोड़ा थोड़ा कट कर लेना है। अब क्या करना है कि परवल के बीच में से ऐसे कट लगाना है ताकि इसका बीज जो है वो आसानी से निकल जाए। तो यहाँ पर देखिए हमने कट लगा दिया है। अब क्या करेंगे कि हाथों से ऐसे करके इसका बीज जो है वो निकाल लेंगे। तो यहाँ पर हमारा परवल जो है ना थोड़ा सा पक गया है, इसका बीज का इस्तेमाल हम नहीं करने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने परवल को खाली कर लिया है। तो सेम ऐसे ही हम सारे परवल का बीज निकाल लेंगे। फिर हमने यहाँ पर लिया है पनीर। पनीर में हम डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज, थोड़ा सा डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरी मिर्च और यहाँ पर हमने लिया है अदरक लहसुन कुटा हुआ। स्वाद अनुसार नमक डाल देना है और थोड़ा सा हम डाल देंगे जीरा और काली मिर्च का पाउडर, जिसमें मसाले ज़्यादा नहीं रहते हैं तो थोड़ा थोड़ा ही डालिएगा। अब इसमें जाएगा अजवाइन और कलौंजी, तो हाथों से क्रश करके अजवाइन कलौंजी को डालिएगा ताकि इसमें से खुशबू अच्छी आए। तो अजवाइन कलौंजी ज़रूर डालिएगा क्योंकि इससे अच्छा स्वाद आता है। अब हम सारे मसाले को पनीर में इसे मिला लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने अपना स्टफिंग तैयार कर लिया है। अब हम क्या करेंगे कि परवल को लेंगे और इसमें हम भर देंगे स्टफिंग को। तो इसे दबा दबा कर भरिएगा ताकि आपको फ्राई करते टाइम पनीर बाहर ना आए। तो यहाँ पर देखिए हमने इसे भर लिया है। सेम ऐसे ही हम सारे परवल में पनीर भर लेंगे। अब हम गैस पर कढ़ाई रखेंगे और कढ़ाई में हम सरसों का तेल डालेंगे। तेल को अच्छी तरह गर्म होने के बाद हम परवल को फ्राई कर लेंगे। तो एक एक करके सारे परवल को हम डाल देंगे। तो तेल थोड़ा सा कम ही डालिएगा ताकि आपका परवल जो है ना जल्दी से फ्राई हो जाए, क्योंकि हमने यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा ही तेल डाल दिया था, तो कोई नहीं। अब हम पलट कर इसे हम फ्राई कर लेते हैं। तो थोड़ा बहुत आएगा ही फ्राई करने में। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा परवल जो है फ्राई हो गया है। इसे हम बाहर निकाल लेंगे। फिर हम उसी तेल में डाल देंगे थोड़ा सा जीरा, एक डाल देना है लाल मिर्च तोड़कर, तेज़पत्ते डाल देना है तोड़कर, उसे भूनने देना है अच्छी तरह। उसके बाद बारीक कटा हुआ प्याज डाल देना है। तो यहाँ पर हमने एक बारीक कटा हुआ प्याज लिया हुआ था, जितनी सब्ज़ी है आपकी ना उसके अनुसार ही प्याज भी लीजिएगा। तो प्याज को हम भून लेंगे सुनहरा होने तक। तो प्याज अच्छी तरह भून गया है। अब हम इसमें डाल देंगे अदरक, लहसुन और टमाटर का पेस्ट। तो यहीं पर मसाले भी ऐड कर देते हैं। तो हल्दी पाउडर डाल देंगे, जीरा पाउडर, काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे, थोड़ा सा डाल देंगे हम लाल मिर्च का पाउडर। और जब आप सारे मसाले डाल देना तो थोड़ा सा साथ में पानी भी डाल दीजिएगा, क्योंकि ये सूखे मसाले हैं ना, तो पानी थोड़ा सा डाल दीजिएगा ताकि आपके मसाले जो है वो अच्छी तरह भून जाए। अब हम मसाले को अच्छी तरह भुनेंगे जब तक कि इसमें से तेल ना छोड़ने लगे और खुशबू भी ना आने लगे। तो यहाँ पर देखिए धीरे धीरे तेल भी छोड़ने लगा है, कढ़ाई में चिपकने लगा है। अब हम इसमें डाल देंगे पानी।
तो आप अपनी ग्रेवी के अनुसार ही पानी डालेगा, जितना आपको ग्रेवी चाहिए पतला गाढ़ा अपने अनुसार कर सकते हैं। तो यहाँ पर मसाले जो है वो बनने लगे हैं। अब हम इसमें परवल को डाल देंगे, क्योंकि हमारा परवल अभी भी थोड़ा बहुत कच्चा रह गया है तो इसे पकाना भी तो है। तो अब हम इसमें डाल देंगे और स्वाद अनुसार नमक भी आपको इसी टाइम पे डाल देना है और थोड़ा सा डाल देना है कसूरी मेथी और ढक कर पका लेना है आपको पाँच से दस मिनट धीमी आंच पर पकाइएगा ताकि परवल अच्छी तरह पक जाए। तो ये लीजिए हमारा परवल का सब्ज़ी बनकर हो गया है तैयार। अब आप इसे गर्मा गर्म रोटी, चावल, पराठे के साथ खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा यमी बना था, तो आप भी इसे घर पर एक बार ज़रूर बनाएं। तो उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की रेसिपी पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो तो घर पर ज़रूर बनाइए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। बाय।